चलिए भाई आज हम लोग एक बहुत ही रोचक कहानी पढ़ने वाले हैं। यह एक लोक कथा है। लोक कथा समझते हैं कि नहीं? आ, हर एक स्थान पर कुछ जो बूढ़े पुराने लोग बूढ़े पुराने लोग जो होते हैं वो आपको कुछ कहानियाँ सुनाएँगे, ठीक है? उन कहानियों में जो है कुछ ना कुछ जो है ज्ञान का पाठ होता है, कुछ ना कुछ हमें सीखने को मिलता है और ऐसी ही एक लोक कथा है। आ, इस लोक कथा में क्या है तो बुद्धि और भाग्य के बीच में एक बार झगड़ा होता है और झगड़ा मूल रूप से ये होता है कि कौन बड़ा है कौन बड़ा है। इस कहानी को पढ़ने के बाद आपको एक चीज़ का ज़रूर एहसास होगा कि जीवन में जो है भाग्य के साथ साथ बुद्धि का होना बहुत ही ज़रूरी है। अगर कोई व्यक्ति बहुत ही भाग्यवान हो परंतु अगर उसमें बुद्धि का अभाव है तो वो कभी ना कभी जो है संकट में ज़रूर पड़ता है और अगर कोई बुद्धिमान है तो फिर जो है वो अपने लिए रास्ता निकाल ही लेता है। तो चलिए इस कहानी को पढ़ के देखते हैं। एक बार बुद्धि और भाग्य में किसी बात को लेकर बहस शुरू हो गई। बात अपनी जगह से हटकर आपस की तू तू मैं मैं पर उतर आई। तू तू मैं मैं मतलब झगड़ा हो जाना एकदम से, नहीं जबरदस्त जो बहस होने लगती है, तो मतलब तू तू मैं मैं की सीन आ गई, सिचुएशन आ गई। फिर भाग्य ने बिगड़ कर कहा मैं तुमसे बड़ा हूं। बुद्धि तो भाई बुद्धि है, समझदार, वो हंसकर बोली कि देखो ये बात तो मैं भी कह सकती हूँ कि मैं तुमसे बड़ी हूँ, लेकिन फिर और बहस फालतू में बढ़ जाएगी, तो इससे अच्छा ये नहीं होगा कि हम दोनों अपनी अपनी शक्ति का प्रदर्शन करके देखें, जो जीतेगा वही बड़ा होगा, है? चलिए बुद्धि ने तो बिल्कुल बुद्धि की बात की, भाग्य ने इस बात को स्वीकार कर लिया। दोनों ने अब दोनों अपनी अपनी शक्ति के प्रदर्शन के लिए जगह की खोज में चल पड़े। चलते चलते उन्हें एक गरेड़िया नजर आया। गरेड़िया वही जो भेड़ बकरी चला चराता है, वो जो है शांत भाव से अपनी भेड़ें चरा रहा था। उसे देख बुद्धि ने कहा, क्या तुम इसे वैभवशाली बना सकते हो? बुद्धि ने कहा, भाग्य ने कहा कि क्यों नहीं, मैं चाहूं तो इसे सम्राट बना सकता हूं। भाग्य ने एकदम अभिमान से जो है उत्तर दिया। बुद्धि <laughs> मुस्कुराते हुए बोली, अभागा कहीं अभागा कहीं सम्राट बनते बनते प्राणों से हाथ ना धो बैठे। वो बेचारी उस गरेड़िए के ऊपर जो है दया कर रही है। भाग्य ने गुस्से से कहा, तो अब तुम अपने वचन से पीछे हटना चाहती हो? नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं, मुझे स्वीकार है, तुम इसे सम्राट बना दो। मैं जब इसे लोगों पर शासन करते देख लूंगी तब तुम्हारे सामने सिर झुका दूंगी, नहीं तो तुम्हें मेरे सामने सिर झुकाना पड़ेगा, ठीक है? और यह कहते कहते ही भाग्य ने गरेड़िए के पर अपनी कृपा का हाथ रखा और बुद्धि उसका हाथ छोड़कर एक दर्शक की तरह दूर जा खड़ी हुई। तो मतलब गरेड़िया के पास जो भी अकल रही होगी वो सब अकल दूर, अब लेकिन किस्मत उसकी बिल्कुल पहलवान है।
गरेड़िया आगे बढ़ा तो उसे जो है एकदम रत्न वगैरह से जड़ा हुआ जो है खरा खराओं का एक जोड़ा मिला। वो खड़ाऊँ जो है वो पहले के टाइम में जो है लोग लकड़ी वगैरह सबका बनाने का जो है वो पैर में पहनने के लिए बनाते थे। आजकल ना वो स्लीपर आ गए हैं, चप्पल जिसे कहते हैं। पहले जो है खड़ाऊँ होता था और खड़ाऊँ में जो है कील जैसी एक एक जो है समतल सतह बना होता था और उसके ऊपर एक कील जैसा होता था और लोग उसे जो है अपने पैरों के, पैर के उंगलियों में फंसा के फिर उसे पहनते थे। तो खैर चलिए, खड़ाऊँ तो वो उसके, उसको जो है रत्न से जड़ा हुआ खड़ाऊँ का एक जोड़ा जोड़ा मिला, उसने उसे उलट पलट कर देखा और अपने पैरों में पहन लिया। फिर डेली की तरह जो है अपनी भेड़ बकरियाँ जो है वो चराने लगा। एक दिन वहाँ से किसी दूसरे देश का सौदागर गुजर रहा था। अचानक उसकी नज़र गरेड़िए के पैरों पर पड़ी और उसने हैरानी से पूछा, यह तुमने किस चीज़ की खड़ाऊं पहन रखी है? ये पत्थर की है और बड़ी भारी है, घिसती भी बिल्कुल नहीं है। है ना? सौदागर पूछता है, बेचोगे क्या इसे? बोला कि बेचना क्या होता है, यदि तुमको पसंद है तो तुम लेके जाओ इसको। ये पत्थर की जोड़ी जोड़ी को तुम्हारे सिवा और खरीदेगा भी कौन? कौन तुम्हारे जैसा बेवकूफ होगा? ठीक है, सौदागर बोलता है, ठीक है बताओ तुम्हें इसकी क्या कीमत दूँ, क्योंकि खराओं का यह जोड़ा मुझे बहुत पसंद है, मैं इसे हर कीमत पर खरीदने को तैयार हूँ। तो मतलब कि सौदागर जो है वो मुंह मांगे कीमत देने को तैयार है। बदले में जो है ये क्या लेता है, ये लेता है, अरे मुझे कुछ नहीं चाहिए, बस मेरी झोपड़ी में एक बोरी भुने हुए चने रखवा दो, मैं रोज गांव जाने पर थक जाता हूँ, खा पी कर यहीं मस्त पड़ा रहूंगा, अपना भेड़ बकरी चराऊंगा। चलो भाई, सौदागर एकदम खुशी खुशी जो है चना का बोरी वहां रखवाया और खराओं का जोड़ा लेके अपने रास्ते पर चल दिया। अपने देश पहुंचकर उसने वो खराओं का जोड़ा वहां के महामंत्री को भेंट कर दिया, ताकि व्यापार में मंत्री उसका जो है फेवर सब कर सके। अपने यहाँ भी होता है ना, जो बड़ा बड़ा कारोबारी सब होता है तो वो तो ऐसे ही ना मंत्री वंत्री सबसे अपनी जान पहचान बना के रखते हैं कि काम धंधे में सहूलियत मिले, कुछ ज़्यादा काम भी मिल जाया करे, तो वैसे ही वो वो व्यापारी भी किया। चलिए भाई, <clears throat> इधर जो है गरेड़िए को फिर से नंगे पांव देख के भाग्य ने रत्नों से जड़ा हुआ एक और बढ़िया खराओं का जोड़ा उसके सामने रख दिया। गरेड़िया फिर उसे पहनकर अपनी भेड़ बकरियां चराने लगा। कुछ दिनों बाद वही सौदागर उधर से फिर गुजरा और रत्नों से जड़ा हुआ खराओं का जोड़ा उसके पैरों में देख आश्चर्यचकित रह गया और मनी मन सोचने लगा कि इस गरेड़िए पर जो है भाग्य की अपार कृपा दिखती है। उसने गरेड़िए से कहा, तुम्हें ऐसी बढ़िया खड़ाऊं कहाँ मिल जाती है? गरेड़िए ने कहा, अपने आप ना जाने कौन आकर मेरी रास्ते में रख जा, मेरी राह में रख जाता है, मैं तो बस इन्हें पैरों में पहन लेता हूँ। गरेड़िया ने वैसे ही जो है सरलता से उत्तर दे दिया। तो फिर पूछता है सौदागर, क्या तुम इन्हें भी बेचोगे? हाँ हाँ ले लो ले लो, है ना। यह कहकर गरेड़िया तुरंत अपने पैर से उतार कर व्यापारी के सामने वो जो है वो खड़ाऊं रख दिया। देखो खड़ाऊं ऐसा ही होता था, देख रहे हो, ये जो किल्ली टाइप का निकला है, इसे ही लोग जो है अपने अंगूठे और उसके बगल वाली उंगली में जो है फंसाते थे।
अब व्यापारी जो है वो मन ही मन सोचने लगा कि अपने देश चलकर और वहां के सम्राट की सेवा में इन्हें भेंट करूंगा, इसके बाद सम्राट से भी अपना मेल जोल हो जाएगा। तो महामंत्री था ही, सम्राट से भी जान पहचान हो गई, धंधा अपना चकाचक चलेगा। तो इस बार उसने क्या किया, तो दो बोरी चना, दस भेली गुड़ सब गरेड़िया की झोपड़ी में रखवा दिया और खराऊ लेके जो है चल दिया। अपने देश जाकर वो सम्राट से मिला और अच्छी तरह सजा कर जो है खराऊ का जोड़ा उन्हें भेंट किया। अब सम्राट जो है वो बेचारे वो इतना बेशकीमती खराऊ देखकर ही जो है एकदम से स्तब्ध रह गए, शॉक्ड रह गए। भाई वाह, बहुत ही सुंदर खराऊ है, तुम्हें कहाँ से मिली? सौदागर बोला कि भारत सम्राट मेरे मित्र हैं। भारत सम्राट कहीं के सम्राट हैं, भारत सम्राट मेरे मित्र हैं और शिकार के शिकार के समय मैंने उनके प्राणों की रक्षा की थी। इस पर खुश होकर उन्होंने यह खराऊ मुझे पुरस्कार में दी। मैंने सोचा कि इतनी बहुमूल्य खराऊ सम्राट के पास ही शोभा देगी। आशा है कि आप इस दास का तुच्छ भेंट स्वीकार करेंगे। तो यहाँ पर जो है सौदागर झूठ बोल रहा है, ये तो आपको क्लियरली पता चल चुका है। अब वो सौदागर झूठ क्यों बोल रहा है? क्योंकि उसे पता है कि वो अगर गरेड़ी वाली बात कहेगा ना तो उस पर कोई विश्वास नहीं करेगा। साथ ही साथ अगर वो ये कहेगा कि वो किसी सम्राट का मित्र है और सम्राट की उसने प्राण रक्षा की थी, तो फिर दूसरे सम्राट के नज़र में उसकी जो वैल्यू है वो काफ़ी बढ़ जाएगी, और वही तो चाहिए। सम्राट जो है उसने सौदागर की प्रार्थना जो है सहर्ष स्वीकार कर ली। अरे भाई, रत्न वाला हाँ, खड़ा हो कौन छोड़ना चाहेगा। पुरस्कार के तौर पर सम्राट ने उसे एक लाख मुद्राएं भी दी और फिर पूछा कि क्या भारत सम्राट का कोई जवान पुत्र वगैरह भी है? सौदागर बोला कि अभी तो वो खुद जवान है, अविवाहित है, बड़े ही शांत और सज्जन आदमी है। एकदम से झूठ बोलने के अलावा कोई रास्ता था नहीं ना, क्योंकि पहले वो झूठ बोल चुका था और वो हर तरीके से चाहता था कि सम्राट को खुश किया जाए। हम्म कैसा रहे कि यदि उनके साथ हमारी राजकुमारी का विवाह हो जाए। तो राजा भी जो है अब क्या करने लगा, हमारी यहाँ की भाषा में इसे घटकेती कहते हैं कि भाई अगर इतना पैसे वाला, इतना अमीर अगर सम्राट है तो उसके साथ अगर अपनी बेटी का विवाह हो जाए तो एक पारिवारिक संबंध बन जाएगा। पारिवारिक संबंध अगर बन जाएगा तो दो बड़े बड़े लोग एक साथ आएंगे तो और बड़े हो जाएंगे ना। तो इसलिए वो जो है ये प्रस्ताव रखता है सौदागर के सामने कि यदि उनके साथ हमारी राजकुमारी का विवाह हो जाए। सौदागर बोला अति सुंदर, वे इसे अपना सौभाग्य ही समझेंगे। और अब जो है सौदागर की आंखों में वही लाखों रुपये का जो है बेशकीमती खड़ाऊ पहने हुए गरेड़िया घूम रहा था कि अच्छा उसी से करवाएंगे सेटिंग। सम्राट प्रसन्न होकर जो है सौदागर को हर तरह की सुविधाएं दी, राजदूत की पदवी दे दी उसे और बोले कि अब तुम जाकर अपना काम शुरू करो। सौदागर प्रणाम करके चला तो गया, पर उसका दिल जो है बेचारा चिंता के बोझ में दबा हुआ था कि अब वो नया सम्राट कहाँ से गढ़ के लाएगा या बहेलियों को सम्राट कैसे बनाएगा। तो ऊँटों पर जो है, ऊँट पर जो है, अपने ऊँट पर के काफिले पर जो है सैकड़ों मन पीतल लदवा कर वो व्यापार के लिए निकला, जिसका जो उसका नॉर्मल व्यापार था। चलते चलते जो है वो वहीं उसी गरेड़िया की झोपड़ी के पास पहुंचा। गरेड़िया कहीं दूर गया था भेड़ वगैरह चराने के लिए। सौदागर ने अपने नौकरों को ऊँटों के सामान उतरवाकर पड़ाव डालने की आज्ञा दे दी।
धरती पर पीतल की सिल्लियों का ढेर लग गया, चारों ओर पूरा खेमा ही खेमा गड़ गया एकदम से। शाम को गरेड़िया लौटा, दोनों एक दूसरे को देख के बिल्कुल खिल उठे, खुश हो गए। खिल उठना मतलब खुश हो जाना एकदम से। तो गरेड़िया के पैरों में अब जो है, अब अब एक और बेशकीमती खराओं का जोड़ा था। यह देखकर सौदागर के आश्चर्य की सीमा न रही। वो सोचने लगा कि ये आदमी कोई जादूगर है, भाग्य पूरी तरह से इसके पीछे है एकदम से, और इस मूर्ख को इसका पता भी नहीं है कि उसके पैरों में कितनी कीमती चीज है। फिर वो सोचने लगा कि देखने में भी सुंदर है तो इसे सम्राट क्यों न बनाया जाए, कुछ रुपया मेरे पास भी है, ये चारागाह वगैरह सब इधर की कुछ जमीन सब खरीद लूंगा, यहीं महल किला बनवा दूंगा, कुछ सैनिक और नौकर रख लूंगा, और फिर विवाह के बाद जो दहेज मिलेगा वो सब भी तो अपना ही होगा, नहीं क्योंकि इतना मूर्ख जो है राजा जो होगा, ये राजा मैं मंत्री, और ये सोच सोचते जो है सौदागर एकदम से खुश होने लगा। भाग्य जो था उसने भी उसके हृदय के भाव को पढ़े और भाग्य भी खुश हो गया कि अरे वाह, मेरे, मेरा काम तो करने के लिए सौदागर आ ही गया है, क्योंकि भाग्य की क्या शर्त लगी थी कि मैं इसे सम्राट बना दूंगा, तो सौदागर तो आ गया। तो जब भाग्य जो है वो जब खिल उठा तो बुद्धि भी मुस्कुरा उठी। क्यों, अब ये हम लोग जान जाएंगे। तो भेड़ बकरियों को अपनी अपनी जगह, जगह बांध कर थका हुआ गरेड़िया पीतल की सिल्लियों के ढेर के साथ सहारा लेकर बैठ गया और सौदागर से बोला कि अब की बार तुम बहुत जल्दी लौट आए। सौदागर बोला, हाँ बहुत काम आ पड़ा था, अब मैं तुम्हारे पास कुछ दिन रहूंगा, तुम्हें कुछ ऐतराज तो नहीं? अरे वाह, कैसी बातें करते हो, जंगल में मंगल हो जाएगा, बस मेरी भेड़ बकरियों को तुम्हारा कोई आदमी ना छेड़े। अरे अब तुम इन भेड़ बकरियों की चिंता मत करो, मैं तुम्हें सम्राट बनाने वाला हूं। गरेड़िया बोलता है, अरे सम्राट, वो क्या बला होती है भाई, ये क्या चीज है? सम्राट महाराज मतलब कि आसपास के इलाके के जितने भी आदमी हैं वो सब तुम्हारी चाकरी करेंगे, तुम्हारी नौकरी करेंगे, मैं अपने देश की राजकुमारी से तुम्हारा विवाह भी करवाऊंगा। भाई गरेड़िया को तो ये सब कुछ पता ही नहीं है। क्यों? क्योंकि उसके पास बुद्धि ही नहीं है, बुद्धि तो चली गई थी उसे छोड़ के। और इसलिए गरेड़िया बोलता है, मेरा विवाह, तुम्हारी बातें मेरे समझ में नहीं आ रही, पर ठीक है, जो तुम्हारी इच्छा है सो करो, बस मेरी भेड़ बकरियों को कुछ मत कहना। और यह कहते कहते वो जो है वहां से रह रह करके हंस दिया एकदम से। तभी अचानक सौदागर की नजर पीपल के पीतल के ढेर पर पड़ी और वो आंखें फाड़कर देखता ही रह गया। पीतल में अजीब तरह की चमक आ गई थी, वह वो पीतल का नहीं सोने का ढेर हो गया था। भाग्य नहीं, लोग कहते हैं ना किस्मत पहल, किस्मत अच्छी होती है तो वो गधा भी पहलवान बन जाता है, तो वही बात है, है ना, भाग्य मेहरबान तो किस्म गधा पहलवान, तो वही बात। वो सोचने लगा, अरे यह आदमी कितना भाग्य का बली है, इसे सम्राट बनाना कुछ कठिन काम नहीं है, यह तो खुद सम्राट बना हुआ है। और भाग्य जो है एकदम से गर्व से जो है बुद्धि की तरफ देख रहा था।
बुद्धि ने मज़ाक में ही कहा, कोई बात नहीं, अभी आगे देखो, आगे बढ़ो अभी। सौदागर ने अपना सोचा हुआ काम शुरू कर दिया, सोना बेचकर ज़मीन खरीदी, महल और किला बनवाया, सेना भर्ती की, बेशुमार दौलत उसके पास थी। वहाँ के जागीरदारों को मुँह मांगा रुपया देकर कुछ जागीरें भी खरीद ली। जागीरदार जो बहुत बड़े बड़े जमींदार होते थे, गरेड़िया के लिए बढ़िया बढ़िया कपड़ा बनवाया। सजा हुआ गरेड़िया शक्ल सूरत से अब राजा लग रहा था, लेकिन उसे अभी भी राजा का मतलब नहीं पता था। धीरे धीरे सौदागर ने उसकी भेड़ बकरियाँ भी इधर उधर कर दी। जब गरेड़िया ने पूछा तो कह दिया कि रात में खुलकर ना जाने कहाँ चली गई। अब गरेड़िया जो है सब सिपाही विपाही सबके सामने में ही खूब रोया, खूब चीखा, खूब चिल्लाया। सौदागर भी जो है एकदम से खींच गया मन ही मन कि अजीब मूर्ख से पाला पड़ा है, बुद्धि तो इसे छू के नहीं गई है। भाई गेम तो कुछ और है, बुद्धि तो इसे छोड़ के गई थी। वो गरेड़िया से करक कर बोला, खबरदार जो आगे से किसी के सामने चीखे चिल्लाए, जो बात कहनी है मेरे कान में आकर कहा करो। यह देख ताना मारते हुए बुद्धि ने भाग्य से कहा, देख रहे हो तुम्हारे सम्राट की क्या दशा हो रही है। भाग्य बोला, बुज़ुर्ग को कहने का अधिकार है नहीं, सौदागर थोड़ा बुज़ुर्ग थे। तो इधर सौदागर जो है उसने अपने महाराज को विवाह की सूचना भेज दी थी, बात पक्की हो गई, विवाह का दिन भी तय हो गया। समय पर सौदागर गरेड़ियों को दुल्हा बनाकर शादी शाही बारात सजाकर विवाह के लिए निकला। बारात का ठाठ एकदम ज़बरदस्त, हाथी घोड़े रथों की लंबी कतार थी, जैसे आजकल जो है वो स्कॉर्पियो और वो कार वगैरह की लाइन लगती है वैसे ही। दूल्हे के साथ सौदागर हाथी पर बैठा आगे आगे चल रहा था, उसके आगे शहनाई बजती जा रही थी। लड़की वालों ने भी जोरदार स्वागत किया, पर यह सब देखकर गरेड़िया बहुत परेशान था। उसने सौदागर के कान में कहा कि ये लोग क्यों आए हैं, कहीं मुझे पकड़ने तो नहीं आए हैं, कहीं मेरी मेरी भेड़ बकरियाँ इनके खेत में चढ़ने तो नहीं चली गई थी। स्वागत करने वालों में से महामंत्री ने सौदागर से पूछा, ये क्या सम्राट ने हमारे लिए आदेश दिया है? वो जो कान में फुसफुसा के बोल रहा था ना सौदागर को गरेड़िया, तो महामंत्री को लगा कि राजा की कुछ इच्छा होगी, तो पूछता है कि सम्राट ने हमारे लिए कोई आदेश दिया है क्या? सौदागर ने भी बात को जो है समेटा फटाफट, बोला कि हाँ, हमारे सम्राट का कहना है कि स्वागत में आए हुए हर एक आदमी को दस दस सोने की मोहरें इनाम में दी जाएगी। चलो भाई, चारों तरफ जो है गरेड़िया सम्राट की जो है जय जयकार के नारे लगने लगे और भाग्य जो है उसने हँसते हुए बुद्धि की ओर देखा। बुद्धि जो है वो शांत भाव में बोली, पर यह सब तो सौदागर की मेहरबानी से हुआ है ना, क्योंकि मैंने सौदागर का साथ नहीं छोड़ा है। सौदागर के सहारे मैं और तुम अपनी अपनी मंजिल की ओर बढ़ रहे हैं। इस कहानी के अंत में हमारी हार जीत का फैसला होगा। ये बात बुद्धि ने कहा है। चलो बात आगे बढ़ी, बारात की बारात की स्वागत वगैरह सब हुई, दावत वगैरह भी खूब हुई एकदम से, दावत का रंग जमा, मतलब कि दावत जो है वो बिल्कुल जोरदार तरीके से, जबरदस्त तरीके से हुई। फिर रात को जो है भावड़े पड़ी, वो शादी का जो वो गोड़ा नहीं लेते हैं, चक्कर वक्कर लगाते हैं, फेरे लेते हैं, तो ये सब हुआ रात को। चलो शादी वादी हो गई।
भावरों के बाद दुल्हा बना गरेड़िया चित्रशाला में चला गया। चित्रशाला में आ, मतलब कि वो जैसे हमारे यहाँ जो है मैथिली भाषा में उसे कोबर घर कहते हैं, तो मतलब कि वो घर जिसमें कि शादी के बाद जो है गरेड़िया और उसकी जो पत्नी यानी राजकुमारी जो है रहने वाले थे, उसमें वो चला गया। वो बहुत परेशान था, डर के मारे बेचारे का बुरा हाल था। वो बार बार यही सोचता था कि आखिर यह सब हो क्या रहा था, मैं फालतू में सौदागर के चक्कर में पड़ गया। आधी रात को गरेड़ियों को पायलों की रुंझुन की आवाज सुनाई पड़ी। अब पायलों की रुंझुन सुन के गरेड़िए के मन में जो है बेहद डर भर गया, वो कांप उठा। उसने बचपन में भूत प्रेतों और डाकनियों की कहानियां सुनी थी कि वो रात के समय आकर लोगों को मार डालती हैं। उसने अनुभव किया कि वो आवाज और निकट आती जा रही है। कुछ देर बाद किसी ने कमरे का दरवाजा खटखटाया और बेचारा वो जो है एकदम से खून मतलब डर से जो है पीला पड़ गया, हाथ दम उसका फूलने लगा, बचने का कोई रास्ता नहीं दिखा। वो लपका और वो खिड़की से नीचे छलांग लगाने लगा, क्योंकि भूत पकड़ के मार देगी, उससे बढ़िया कूद जाते हैं, मौत तो पास थी। तभी बुद्धि ने भाग्य से कहा, इसे बचाओ, तुम्हारा सम्राट अब मौत के मुंह में जा रहा है। भाग्य बेचारा चुपचाप खड़ा था, उसकी समझ में कुछ आ ही नहीं रहा था। वो भी झुंझला कर बोला, क्या करूं, अजीब मूर्ख से पाला पड़ा है, तुमसे बन पड़ता है तो तुम ही उस मूर्ख को मरने से बचाओ, मैं अपनी हार मान लूंगा। तथास्तु, ऐसा ही हो, यह कहकर बुद्धि गरेड़िया के दिमाग में घुस गई। बुद्धि के आते ही ऊंचाई से धरती को देख लिया गरेड़िए ने और सोचने लगा यार नीचे गिरकर मरने से क्या फायदा है, और फिर राजमहल में डाकनियां सब कहाँ से आ जाएंगी। और फिर वो खिड़की छोड़कर वापस कमरे में लौट के आ गया। तब उसे ध्यान आया कि रात को तो मेरी शादी हुई थी और उसके पैरों से भी ऐसे ही आवाज़ आ रही थी वो फेरे लेते वक्त, तो हो सकता है कि मेरी दुल्हन मुझसे मिलने आई हो, क्या मैं भी बेवकूफ़ी करने जा रहा था। धीरे धीरे सारी कहानी उसके दिमाग में जो है आने लगी। फिर उसने हंसते हुए द्वार खोला, दुल्हन का स्वागत किया, दोनों खुश हो गए और दूसरी ओर भाग्य बुद्धि के सामने हार मानकर सिर झुकाए खड़ा था। तो चलिए, ये एक लोक कथा है, जैसा कि मैंने आपको कहा कि लोक कथा है जो कि अक्सर हम लोग जो है अपने दादा दादी नाना नानी वगैरह से सुनते हैं, वो कहानियाँ जो कि लोग एक दूसरे को सुनाते हैं और ऐसे ही वो कहानियाँ जो है वो पीढ़ी दर पीढ़ी जो है वो आगे बढ़ती रहती है। यही होती हैं लोक कथाएँ, ठीक है। जैसे हमारे यहाँ अभी भी जो है सलहेस वगैरह की कहानियाँ सुनाई जाती हैं, अल्लाह रुदल की कहानियाँ सुनाई जाती हैं, तो ये सब भी जो है लोक कथाओं का ही जो है हिस्सा है। तो चलिए अब इस पर आधारित जो प्रश्नोत्तर वगैरह हैं इनको आप संपन्न करिएगा, ये आपका काम हुआ। आगे हम लोग जो है फिर व्याकरण की चर्चा अलग करेंगे, तो मिलते हैं फिर उसके लिए, बाय।